Hello friends, welcome to wifistudy.com, one stop destination for all competitive exam presents Current Affair 2017 February first week in Hindi. So friends, February first week के अंदर जो जो दुनिया में हुआ, भारत में हुआ, वो सभी हम इस सेक्शन में कवर अप करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वोकैब में प्रॉब्लम है और आप अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं कर पाते हैं तो आप हमारे A to Z vocab pen drive course purchase कर सकते हैं। वहाँ आपको मिलते हैं 60 videos of 3000 words in which you will get a very short trick by which you will easily able to remember all the vocabs. Apart from it, you will get a meaning in Hindi, synonyms, example, images. और अगर आप इसे ऑनलाइन एक्सेस करते हैं वोकैब 24 ऐप के द्वारा तो आपको मिलता है फोर नाइन्टी सेवन रुपीज़ में। और अगर आप इसे एट जी बी पेन ड्राइव में चाहते हैं तो आपको मिलेगा नाइन नाइन नाइन। अगर आपको कोई क्वेरी है या फिर कॉल करना है तो आप इस नंबर को यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको एप्लीकेशन के थ्रू अपनी वोकैब स्ट्रॉन्ग करनी है तो आप हमारा वोकैब 24 ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आपको मिलते हैं दस नए वर्ड सीखने को द हिंदू एडिटोरियल में से। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस टेस्ट, ट्रांसलेटर, डिक्शनरी वो सभी मिलता है जो कि आपको वोकैब को स्ट्रॉन्ग करेगा। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप हमें सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको और हेल्प कर सकें आपके आने वाले एग्जाम के लिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले अपना international सेक्शन से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद देखेंगे national, उसके बाद देखेंगे अपॉइंटमेंट्स, banking, sports, एवरीथिंग जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखते हैं international का पहला question, which country has banned seven Muslim countries from entering for 90 days. तो 90 दिन के लिए कौन सा ऐसा देश है जिसने सेवन मुस्लिम कंट्रीज को बैन कर दिया है, अपने जो वहाँ के सिटीजन्स हैं उनको बैन कर दिया है अपने देश में आने के लिए। तो देखते हैं पहले news. The new US president has imposed a controversial 90 day ban on travellers from Iran, Iraq, Libya, Somalia, Sudan, Syria and Yemen. The decisions aim at protecting US, US from the entry of foreign terrorist, foreign terrorist to keep the nation safe. Okay, तो देखिए यहाँ पे अपने देश को फॉरेन जो टेररिस्ट है उनसे सेफ करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने, जो कि यूएस के प्रेसिडेंट है, उन्होंने 90 दिन का बैन लगा दिया है सात देशों के लोगों के ऊपर, जो कि है Iraq, Iran, Libya, Somalia, Sudan, Syria और यमन। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये है कि आपको ये सारे नाम, आपको सेवन नेशंस के आपको नाम ध्यान रखने हैं पहली बात तो। उसके अलावा 90 डेज़ के लिए ये बैन किया है इन्होंने, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है यूएसए। यूएसए वो देश है जिसने सेवन मुस्लिम कंट्रीज़ को बैन कर दिया है अपने देश में आने के लिए फॉर 90 डेज़, जिसको लेकर काफ़ी प्रोटेस्ट भी हो रहा है वहाँ के, वहाँ पे काफ़ी इनके हाई कोर्ट्स और इनके जो कोर्ट्स हैं और साथ में गवर्नमेंट के बीच में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। देखते हैं अगला question, which country has hosted SAARC programme committee meeting 2017। तो सार्क को लेकर हमेशा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्रिएट होता है फ्रेंड्स, और सार्क प्रोग्राम कमेटी मीटिंग पूछिए 2017 की कौन से कंट्री ने होस्ट करी है। तो देखते हैं पहले news. SAARC programme committee 53rd meeting is underway in the capital city of Nepal, Kathmandu. और the the Nepal is hosting the meeting in the capacity as a SAARC chair. तो सार्क की जो चेयर है इस साल की वो भी नेपाल के पास में है और नेपाल ने इसको होस्ट किया है। तो ये हुआ कहाँ पे? काठमांडू में। तो आपका जो आंसर है वो है नेपाल। और फ्रेंड्स आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये एट मेंबर की एक ऑर्गेनाइजेशन है और नौ इसके ऑब्जर्वर हैं।
ओके, और एट मेंबर्स के अंदर आपको ध्यान रखना है कि म्यांमार इसका मेंबर नहीं है। ओके, म्यांमार इसका मेंबर नहीं है, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। देखते हैं अगला question, which is the highest rank business school in India according to the Financial Times survey. तो highest rank business school India में कौन सा है according to the financial Financial Times survey. तो देखते हैं news. ISB, IIM Ahmedabad और IIM Bangalore has ranked among the top 50 in the Financial Times Global MBA ranking 2017। Okay, तो आईएसबी क्या है? इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस, जो कि हैदराबाद के अंदर है और पंजाब में भी है। तो इसको रैंकिंग दी गई है ट्वेंटी सेवन्थ की। ओके, ट्वेंटी सेवन्थ की रैंकिंग दी गई है जो कि इंडिया में हाईएस्ट है। तो देखते हैं आपका जो आंसर है वो है A, Indian school of business आपका आंसर है, जिसको हाईएस्ट रैंक दी गई है business school in India according to the Financial Times survey. और इसकी जो रैंकिंग है दुनिया में वो है ट्वेंटी सेवन्थ रैंक। देखते हैं अगला, which country has banned visa of five Muslim majority countries. तो एक देश ने, एक और देश है जिसने पांच मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ के जो सिटीजन हैं उनको बैन कर दिया है वीज़ा देने से। तो आपका जो देखते हैं पहले न्यूज़ क्या है, कुवैत है suspended the issuance of the visas for nationals of Syria, Iraq, Pakistan, Afghanistan and Iran. तो देखिए ये पांच देश है जिसको कुवैत ने बैन कर दिया है। ओके, ये पांच मुस्लिम देश मेजॉरिटी कंट्रीज है जिनको कुवैत ने बैन कर दिया है। इसको लेकर कहा जा रहा है कि यूएस के का, काफ़ी बोलने के ऊपर या उसके दबाव में कुवैत ने ऐसा किया है, लेकिन जो भी है आपका जो आंसर है इस बार वो है कुवैत। ओके, और कुवैत वो देश है जिसने पांच मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ के लोगों को बैन कर दिया है वीज़ा देने से। Which is world most valuable brand, तो दुनिया का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड कौन सा है? तो देखते हैं news. Global has snatch Apple title as the world most valuable brand ending the iPhone market five year reign. तो पाँच साल से आईफोन दुनिया का यानी कि एप्पल दुनिया का नंबर वन सबसे मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना हुआ था, लेकिन इस साल उसको पीछे करके गूगल बन गया है दुनिया का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड। तो देखते हैं अगला सवाल, which country has launched world longest flight. तो सबसे लॉन्गेस्ट फ्लाइट फ्लाइट लॉन्च करने वाला कौन सा देश है? देखते हैं news. Qatar Airways launch the world longest schedule commercial service with its inaugural flight from the Doha to Auckland. So friend friend आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो दोहा से ऑकलैंड के बीच में ये फ्लाइट चली थी, ओके, और near by fourteen thousand something kilometre की ये फ़्लाइट थी। और आपका जो आंसर है वो है कतर। कतर एयरवेज ने इसको लॉन्च किया था वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट फ्लाइट, जो कि दोहा से ऑकलैंड के लिए रवाना हुई। What is the theme of the World Cancer Day 2017? तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि किस दिन वर्ल्ड कैंसर डे आता है। ये है fourth February. Fourth February is as observed as World Cancer Day. और इस साल की जो थीम थी वो थी we can and I can. Okay, तो आपका आंसर है A, we can I can. अब देखते हैं national news. Which mobile app has been launch to monitor tiger reserves. तो टाइगर रिजर्व, टाइगर को जो मॉनिटर करने के लिए कौन सी मोबाइल ऐप लॉन्च करी गई है? तो monitoring of the tiger reserve in the country will become much easier, quicker and transparent with the official launch of M strips monitoring system for tigers in intensive protection and ecological status software enabled mobile app at Corbett tiger reserve. तो आपको ध्यान रखना है ये तो कहाँ पे हुआ लॉन्च, ये कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया इसको और इसका नाम है एम स्ट्रिप्स। तो आपका जो आंसर है वो है ए। ओके, इससे काफ़ी ईजी हो जाएगी टाइगर्स की मॉनिटरिंग करना। Who is the most liked CM on social media platform? तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे सबसे ज़्यादा लाइक होने वाली सीएम कौन है? देखते हैं news. Rajasthan CM Vasundhara Raje has become the most liked CM on social media platforms, leaving behind Arvind Kejriwal and UP chief minister Akhilesh Yadav. Okay, तो 71 लाख फॉलोअर्स हैं इनके, लाइक्स हैं इनके पेज, फेसबुक पेज के ऊपर वसुंधरा राजे के। तो इन्होंने पीछे कर दिया है अरविंद केजरीवाल को और अखिलेश यादव को। तो आपका आंसर है वसुंधरा राजे, जो कि राजस्थान की सीएम है। Government will build two crude oil storage in which one of the following state? तो गवर्नमेंट दो क्रूड ऑयल स्टोरेज बनाना चाह रही है। ओके, सिक्योरिटी के तौर पे फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना आए क्रूड ऑयल को लेके। ओके, तो इसको लेके और दो नए बना रही है, कौन से स्टेट में बना रही है? देखते हैं news. Government to build two crude oil storage in Orissa and Rajasthan. तो राजस्थान के बीकानेर के अंदर और उड़ीसा के चांदी खोल के अंदर ये बनाए जा रहे हैं। राजस्थान के बीकानेर में और उड़ीसा के चांदी खोल के अंदर इसको बनाया जा रहा है। और इंडिया ने ऑलरेडी कुछ अंडरग्राउंड स्टोरेज बना रखे हैं, जैसे कि विशाखापट्टनम में और मैंगलोर के अंदर और पादुर के अंदर। तो आपको ये भी ध्यान रखना है। तो आपका आंसर है वो है ई, सी एंड डी, यानी कि उड़ीसा में भी बना है और राजस्थान में दो बनाए जा रहे हैं। Rupees fifteen hundred crore defence unit will be setup in which state? तो 1500 करोड़ की डिफेंस यूनिट कहाँ पे सेटअप की जा रही है, कौन से स्टेट में? देखते हैं news. The defence ministry would be setting up its unit of national importance in Madhya Pradesh at the Morena district, Kailaras and Sabalgarh tehsil area. तो जो आपका आंसर है वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के अंदर ये यूनिट सेटअप करी जाएगी जो कि 1500 करोड़ की डिफेंस यूनिट है। देखते हैं अगला सवाल। Which agency will be set up to conduct all entrance examination for higher education institutions? Okay, तो कौन सी एजेंसी सेटअप करी जाएगी ताकि वो सारे ही ऑल एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के? देखते हैं news. Asserting that quality of education will energise the youth, financial minister Finance Minister Arun Jaitley unleashed measures to revamp the country's education system, including setting up of a national testing agency to conduct all entrance examination for higher education institutions. Okay, जैसे कि C B S E, A I C T E और अदर प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, अब उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ एकेडमिक्स के अंदर ही फोकस करने की रह जाएगी और एंट्रेंस एग्जाम में वो कौन कराएंगे? national टेस्टिंग एजेंसी कराएगी। तो आपका जो आंसर है वो है C, national testing agency. Okay, national testing agency to be set up.
Which city is hosting Surajkund International Craft Mela 2017? तो सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला किक्ड ऑफ इन फरीदाबाद। तो फरीदाबाद के अंदर इसको कराया जा रहा है और इस साल की जो स्टेट जो स्टेट थीम थी वो थी झारखंड के ऊपर। तो Jharkhand has been chosen for to be the state theme. तो आपको एक तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि Jharkhand has been chosen to be the state theme और दूसरा कहाँ पे हुआ है, फरीदाबाद के अंदर हुआ है। तो आपका आंसर है डी, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2017। कौन सी सिटी है जो कि होस्ट कर रही है नाइनटीन्थ भारत रंग महोत्सव? ओके, भारत रंग महोत्सव करने वाली कौन सी सिटी है? तो देखिए फ्रेंड्स, भारत रंग महोत्सव एनएसडी करवाती है, यानी कि national school of drama. Okay, एक प्रीमियम इंस्टीट्यूट है जो कि दिल्ली के अंदर है, जो कि बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है। तो ये इसको ऑर्गेनाइज करा रहे हैं। तो ये कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर है। तो आपका आंसर हुआ न्यू दिल्ली। तो नाइनटीन्थ भारत रंग महोत्सव बिगिंस और ये कहाँ हुआ? न्यू दिल्ली के अंदर हुआ। Which one of the following recently celebrated its fortieth anniversary? तो चालीसवीं एनिवर्सरी किन्होंने सेलिब्रेट करी है रिसेंटली? तो देखते हैं news. The National Rail Museum just entered into its fortieth year. It houses the largest collection of life size rail exhibits and it was recently renovated and reopened for the public. Okay, तो रेल म्यूजियम ने पूरे करे हैं अपने 40 साल। तो आपका जो आंसर है वो है डी, रेल म्यूजियम। देखते हैं फ्रेंड्स अगला question, how many fraud websites and applications have been shut down recently by the Unique Identification Authority of India? Okay, तो यू आई डी ए आई के द्वारा कितनी फ्रॉड वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस शट डाउन करी गई है? तो देखते हैं news. U I D A I clamps down on 50 fraud sites offering Aadhaar services. Okay, तो 50 ऐसे फ्रॉड साइट्स हैं जिनको शट डाउन किया है। तो आपका आंसर है C. Which state has recently introduced third gender category in school exam? Okay, तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने recently third gender category school exams के अंदर इंट्रोड्यूस करी है? तो देखते हैं news. For the first time since time since the Supreme Court recognise transgenders public as a third gender in 2014, as many as 18 student in Bihar have been allowed to appear for the board exam conducted by the Bihar school examination under the third gender category. तो थर्ड जेंडर कैटेगरी के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 2014 के अंदर कहा था कि ये transgender as a third gender कहलाएंगे और उसके बाद 18 बच्चों ने इस बार बिहार के अंदर अपीयर किया है under the third gender category. Okay, तो ये बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स। और यहाँ आपका जो आंसर है वो है D, Bihar. Bihar introduces third gender category in school exams. What percentage of penalty will be imposed for receiving cash over rupees 3 lakh? तो अगर आप 3 लाख से ज़्यादा किसी कैश लेते हो तो कितना परसेंट आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी? देखते हैं news. Penalty of 100% amount for receiving cash over rupees 3 lakh. तो जो पैसे लेगा, जो कैश लेगा, उसको ये पेनल्टी देनी पड़ेगी और ये 100% पेनल्टी होगी जितना ऊपर आप 3 लाख के कैश लोगे। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है डी, 100% होगी। तो in a bid to check generation of black money as steep penalty awaits those accepting cash in excess of rupees 3 lakh beginning one, one first April to settle any transaction.
Which state has launch India's first social innovation centre? तो कौन से स्टेट ने पहला देश का सोशल इनोवेशन सेंटर लॉन्च किया है? देखते हैं news. Telangana government launches India's first social innovation centre. Okay, तो देश का पहला किसने लॉन्च किया है? तेलंगाना ने लॉन्च करा है। तो आपका जो आंसर है वो है ए। और ये एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए ग्रास रूट लेवल के ऊपर इसको लॉन्च किया गया है। The Bureau of Civil Aviation Security has suspended the licence of dash aviation security training facility. तो the Bureau of Civil Aviation Security है, उन्होंने सस्पेंड कर दिया है लाइसेंस किसका, एक, एक सिक्योरिटी ट्रेनिंग फैसिलिटी का। तो ये कौन सी है? तो देखते हैं news. The Bureau of Civil Aviation Security has suspended the license of Indigo Aviation Security Training Facility for alleged lapse in the examination system conducted by the airline. Okay, तो जो ये घोटाले हुए हैं या फिर जो गड़बड़ हुई है एग्जामिनेशन जो कंडक्ट कराया था एयरलाइंस के अंदर, इसके वजह से इसको ट्रेनिंग जो ये फैसिलिटी है इसको क्या कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है किसने, बी सी ए एस ने। तो आपका जो आंसर है वो है IndiGo. Which state has topped in generating solar energy in India? तो देश के अंदर सोलर एनर्जी जनरेट करने के मामले में टॉप पे कौन सा स्टेट है? तो देखते हैं news. Country solar power generation capacity was 9012 megawatt, यानी कि नाइन जी डब्ल्यू, ओके, गीगावाट से भी ज़्यादा हो गई है। और इसमें तमिलनाडु ने सबसे आगे है, followed by Rajasthan and Gujarat. Okay, क्या पावर जो मिनिस्टर है अपने पीयूष गोयल, उन्होंने ये अनाउंस किया राज्यसभा के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु फर्स्ट है, सेकंड नंबर पे राजस्थान है। Tribal communities of which state has set up a solar manufacturing unit with the help of IIT Bombay. तो ट्रिबल कम्युनिटी कौन से स्टेट की, उन्होंने एक सोलर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप किया है with the help of IIT Bombay. देखते हैं news. A solar module manufacturing plant fully owned and operated by the local tribal communities is being set up in the Dungarpur with the set up in the Dungarpur Rajasthan with the help of IIT Mumbai. तो डूंगरपुर है वो जगह, वो डिस्ट्रिक्ट है जिसके अंदर ये कहाँ पर है, ये राजस्थान के अंदर, जिसके अंदर आईआईटी की हेल्प से वहाँ पे एक सोलर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा है वहाँ की ट्रिबल कम्युनिटीज़ ने। ओके, तो आपका आंसर है राजस्थान। देखते हैं news. In a move to bring about paradigm shift towards the holistic development of village in Assam, CM that is Sarbananda Sonowal launched Chief Minister Samagra Gramya Unnayan Yojana. Okay, तो इस योजना के अंदर 30,000 करोड़ रुपए की अलॉटमेंट की गई है और वहाँ पे डेवलपमेंट के लिए किया गया है। तो आपका जो आंसर है वो है आसाम, डी आपका आंसर है, जहाँ के सीएम ने ये अनाउंस किया है। अब देखते हैं ट्रेड एंड banking से related important questions. Which company will design and construct 14 fast patrol vessels for the Indian Coast Guard valued at rupees 916 crore? तो कौन सी कंपनी है जो कि इसने जो कि डिजाइन करेगी और कंस्ट्रक्ट करेगी 14 फास्ट पेट्रोल वेसल, किसके लिए? इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए, जिनकी वैल्यू होगी 916 करोड़ रुपए। देखते हैं news. Industrialist Anil Ambani led Reliance Defence said it had signed a contract with the MOD Ministry of Defence for the design and construction of 14 fast patrol vessel for the Indian Coast Guard valued at rupees nine one six crore. Okay, तो ये कौन बना रहा है? ये रिलायंस डिफेंस बना रही है जिनको ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है। तो आपका आंसर है A, Reliance Defence. Which service has been launched by the income tax department for the verification of large cash deposits? Okay, तो कौन सी स्कीम लॉन्च करी है आईटी डिपार्टमेंट ने for the verification of the large cash deposit, यानी कि जिन्होंने ज़्यादा कैश डिपॉजिट कराया है उनके वेरिफिकेशन के लिए। तो income tax department has initiated operation clean money. तो ऑपरेशन क्लीन मनी नाम का ऑपरेशन है जो कि ये चला रहे हैं। तो आपका आंसर है C, operation clean money. Which bank has tied up with the Future General Indian India Insurance for bancassurance? Okay, तो कौन से बैंक ने टाई अप किया है फ्यूचर जनरली इंडिया इंश्योरेंस के साथ में फॉर बैंक इंश्योरेंस? तो देखते हैं news. Future General India Insurance Company Limited has entered into a corporate agency tie up for its product with the Bank of Maharashtra, public sector bank. तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ में इन्होंने टाई अप किया है। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है बैंक ऑफ महाराष्ट्र, डी आपका आंसर है, एक पब्लिक सेक्टर बैंक है। Which bank has tied up with the Freedom to launch robo advisory platform? तो कौन से बैंक ने टाइड अप किया है फ्रीडम के साथ में to launch the robo advisory platform? देखते हैं news. Lakshmi Vilas Bank Freedom tie up to to launch robo advisory platform. Okay, तो लक्ष्मी विलास बैंक है ये जिसने टाई अप किया है। तो आपका आंसर है C. Bank credit growth to remain subdued at 5 to 6% in the five financial year 17. Okay, ICRA. तो बैंक क्रेडिट ग्रोथ है is likely to remain subdued at 5 to 6% in the current fiscal year on a weak loan demand and the debt market continues to offer better price according to a report. Okay, तो ये बैंक जो क्रेडिट ग्रोथ है वो 5 से 6% पे ही रहेगी 2017 के अंदर, ऐसा कहा गया है, आईसीआरए ने कहा है। The government will pump in rupees dash crore into public sector banks in the next financial year. तो गवर्नमेंट कितना पैसा देगी पब्लिक सेक्टर बैंक को अगले फाइनेंशियल ईयर के अंदर? Okay, hit by the mounting non performance performing assets, NPA and losses, the government will pump in rupees 10,000 crore into the PSBs in the next financial year to meet their capital requirement and bail them out from a financial mess. Okay, तो this amount is being under mission of Indradhanush के द्वारा ये 2015 में इनको दिया जाएगा। और under this government will invest rupees 70,000 crore in PSB in the next 4 years. और इसके अलावा सत्तर हज़ार करोड़, सत्तर हज़ार करोड़ भी वहाँ पे इन्वेस्ट करे जाएंगे। तो आपका जो आंसर है वो है 10,000। Payment regulatory board will be set up under. तो पेमेंट रेगुलेटरी बोर्ड है वो किसके अंडर सेटअप कराए जाएंगे? देखते हैं news. Government propose setting up of payment regulatory board under RBI. तो ये आरबीआई के अंडर इनको सेटअप कराया जाएगा। तो आपका जो आंसर है वो है आरबीआई, डी आपका आंसर है।
What is India what is India is expected growth rate for 17 18 according to the HSBC? तो HSBC के अकॉर्डिंग भारत की जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट है वो 2017-18 में कितनी होगी? ओके, तो देखते हैं news. India is expected to clock a GDP growth of 7.1% in that 17-18 as the countries get sufficiently remonetised and the scheme in the budget play a supportive role. तो HSBC ने कहा है कि जो वापस से पैसा आने में मार्केट के में और उसके बाद में जो बजट के अंदर जो सपोर्टिव रोल मिला है स्कीम्स को, उनके वजह से 7.1 ग्रोथ रेट रहेगी। तो जो आपका आंसर है वो है सी, ये HSBC bank ने कहा है। Which one of the following new bank notes will be in circulation soon? तो कौन से नए बैंक नोट्स है जो कि सर्कुलेशन में अब आने वाले हैं? देखते हैं news. RBI to soon put new rupees hundred bank notes in circulation. तो नए सौ रुपये के नोट आएंगे जो वापस सर्कुलेशन में आएंगे और ये बिल्कुल उनका जो डिज़ाइन है वो 2005 के अंदर जो महात्मा गांधी सीरीज़ के जो नोट आए थे वो उन, बिल्कुल उनके जैसा ही होगा। तो जो आपका आंसर है वो है सौ, बी आपका आंसर है। What will be the maximum penalty for the late filing of income tax return for the income level below 5 lakh rupees? तो अगर 5 लाख से कम आपकी इनकम है और अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न नहीं कर रहे हो तो कितनी मैक्सिमम पेनल्टी है जो कि लगेगी? तो देखते हैं news. Rupees ten thousand penalty for late filing of the income tax returns. तो दस हज़ार रुपये जो कि लेट पेनल्टी लगेगी जिनकी सैलरी 5 लाख रुपये से कम है। ओके, तो जो आपका आंसर है वो है 10,000। NABARD has approved a scheme for giving dash percent incentive on the payment made through the Aadhaar enabled payment system to merchants. तो नाबार्ड ने एक स्कीम लॉन्च करी है जिसके तहत उन्हें कुछ परसेंट इंसेंटिव मिलेगा अगर वो पेमेंट करते हैं तो किसके through, Aadhaar enabled payment system के थ्रू करते हैं। तो, तो देखते हैं news. RBI की freedom to bank to fix bank service charge for transaction. तो आरबीआई ने फ्रीडम दे दी है बैंक को टू फिक्स करने के लिए कि वो कितने चार्ज बैंक सर्विस चार्ज लगाएंगे ओके ट्रांजेक्शन के लिए। और इसके तहत नाबार्ड है उसने अप्रूव करा है कि वो 0.5% इंसेंटिव देगा पेमेंट्स को पे, ओके मेड थ्रू था, अगर वो कोई भी पेमेंट किसके थ्रू होता है तो आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के थ्रू होता है तो बाय मर्चेंट्स। तो जो आपका आंसर है वो है 0.5। What is the rank of State Bank of India 2017 Brand Finance Banking 500 report? Okay, तो SBI की क्या रैंकिंग है 2017 की ब्रांड फाइनेंस बैंकिंग 500 रिपोर्ट के अंदर? तो देखते हैं news. There has been a major change in the global banking, says the 2017 Brand Finance Banking 500 report. For the first time, a non-Western brand tops the ranking. तो चाइना ने इस बार टॉप किया है इस बैंकिंग के अंदर। ओके, और जो SBI को जो दी गई है तीन बैंक है जो कि इंडिया के इसमें सेलेक्ट करे गए हैं जो कि टॉप 100 में है, जैसे कि SBI, HDFC और ICICI। तो SBI की जो रैंकिंग है वो मिनिमम है इन सभी बैंकों में से और वो है 51। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है C. Which bank has commenced banking operation on six Feb 2017? तो कौन सा बैंक है जो कि अपना ऑपरेशन स्टार्ट करेगा 6 फरवरी 2017 से? तो Ujjivan, Ujjivan small finance bank to commence banking. तो उज्जीवन है स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो अपना ऑपरेशन स्टार्ट करेगा। तो आपका आंसर है B.
Which bank has entered into agreement with the Religare Health Insurance Corporation to market its products and services through the distribution network of the bank across India? तो कौन सा बैंक है जो कि एग्रीमेंट में, में एंटर हुआ है रेलिगेयर हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के साथ में to market its products and services through the distribution network of the bank across India, ताकि वो उसका जो नेटवर्क है बैंक का वो उसको यूज़ में कर सके। देखते हैं news. Corporation Bank ink pact with the Religare Health Insurance. तो कॉर्पोरेशन बैंक है जिसने ये डील साइन करी है रेलिगेयर हेल्थ इंश्योरेंस के लिए के साथ में। तो आपका जो आंसर है वो है ए, कॉर्पोरेशन बैंक। अब देखते हैं appointments. Who has been elected as the president of the Table Tennis Federation of India? Okay, तो Table Tennis Federation of India के कौन प्रेसिडेंट सेलेक्ट करे गए हैं? यह है Dushyant Chautala. Dushyant Chautala is new double T F I chief. Okay, तो दुष्यंत चौटाला को सेलेक्ट करा गया है as president of the Table Tennis Federation of India for the next four years, अगले चार सालों के लिए। तो आपका जो आंसर है वो है A, Dushyant Chautala. Who has been appointed as a female brand ambassador of the Swachh Bharat Abhiyan? तो स्वच्छ भारत अभियान के अंदर के अंदर कौन सी फीमेल ब्रांड एम्बेसडर है जो कि अपॉइंट करी गई है? तो देखते हैं news. Prime Minister Narendra Modi Swachh Bharat Mission has now reportedly roped in a Bollywood beauty Anushka Sharma as its female face. Okay, तो फीमेल फेस के लिए अनुष्का शर्मा को सेलेक्ट करा गया है स्वच्छ भारत अभियान के अंदर। तो जो आपका आंसर है वो है डी। देखते हैं अगला सवाल। Who has been elected as a chairman of African Union Commission? Okay, तो अफ्रीकन यूनियन कमीशन फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अभी इनके नए चेयरमैन बनाए गए हैं, तो ये कौन है? देखते हैं news. Chad Foreign Minister Moussa Faki Mahamat has been elected as a new chair of the African Union Commission. Okay, तो शाड एक कंट्री है, उसके फॉरेन मिनिस्टर जो है मूसा फाकी महामत, इनको अपॉइंट करा गया है as a chairman of the African Union Commission. एक ही 54 मेंबर की एक ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, अफ्रीकन यूनियन कमीशन। तो जो आपका आंसर है वो है D. Who has been appointed as India's principal economic adviser? तो इंडिया के जो प्रिंसिपल इकोनॉमिक एडवाइजर है वो किनको अपॉइंट करा गया है? तो देखते हैं news. Sanjeev Sanyal, economist, author and former global strategist and MD of the Deutsche Bank, has been appointed as the principal economic adviser in the finance ministry. Okay, तो संजीव को अपॉइंट किया गया है as a principal economic adviser, जो कि डॉच बैंक के एमडी भी रह चुके हैं, स्ट्रेटजिस्ट रह चुके हैं ग्लोबल लेवल पे। तो जो आपका आंसर है वो है A. Who has been appointed as MD and CEO of the National Stock Exchange N S E, जो कि देश का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है। ओके, उसके एमडी और सीईओ किनको अपॉइंट किया गया है? तो देखते हैं news. The N S E, India's largest stock exchange by turnover, named Vikram Limaye MD of I D F C as a new MD. Okay, तो किनको विक्रम को बनाया गया है MD and CEO of N S E? तो आपका आंसर है B. Who is the head of the panel to improve Hajj policy? तो कौन से कौन है जो कि हेड बनाए गए हैं पैनल के to improve the Hajj policy? तो देखते हैं news. The centre has formed a 6 member committee to give a report on way to improve India's Hajj policy and also look into issue of subsidy into the pilgrimage in the light of 2012 Supreme Court order on gradually reducing and abolish-, abolishing it by 2022. Okay, तो इसके जो हेड बनाए गए हैं वो बनाए गए कौन? सी जे आई, किसके? जेदा के Afzal Amanullah has been appointed as a convener of the high level panel. Okay, तो अफजल को बनाया गया है इस पैनल का हेड। तो आपका आंसर है A. Who has been appointed as a director commercial at NTPC? तो डायरेक्टर कमर्शियल एनटीपीसी के कौन बनाया गया है, कौन अपॉइंट करे गए हैं? तो देखते हैं news. Anand Kumar Gupta has taken over the charge as a director commercial at NTPC, the company said in a statement. Okay, तो आनंद कुमार गुप्ता को बनाया गया है डायरेक्टर कमर्शियल एट एनटीपीसी। तो आपका जो आंसर है वो है B, Anand Kumar Gupta. Who is the head of the panel to be prepare a yoga protocol for diabetes control? तो ये एक पैनल बनाया गया था प्रिपेयर करने पर, जो कि प्रिपेयर किया गया था एक yoga protocol for diabetes control के लिए। तो उसके हेड कौन अपॉइंट करे गए हैं? तो देखते हैं news. A 16 member expert panel constituted by the ministry of AYUSH to prepare a yoga protocol for diabetes control. और इस कमेटी के हेड बनाए गए हैं doctor H R Nagendra, chancellor of S Vyasa university. तो आपका जो आंसर है वह है doctor H R Nagendra, D आपका आंसर है। Who has been appointed as a KPMG India chairman? तो KPMG India chairperson किनको अपॉइंट किया गया है? देखते हैं news. KPMG India board has elected Arun M Kumar as chairperson and CEO to lead the India operation of the consulting and the accounting major. Okay, तो इंडिया के अंदर ऑपरेशन अपने कंटिन्यू रखने के लिए और अच्छे से करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने किनको, अरुण कुमार को बनाया है, किसके? इंडिया के सीईओ और चेयरमैन। ओके, और इन्होंने ये किसको सक्सीड करेंगे? रिचर्ड को सक्सीड करेंगे, जिन्होंने नवंबर में अपनी पोस्ट को छोड़ दिया था। तो आपका आंसर है अरुण कुमार, बी आपका आंसर है। Who has been appointed as the next CM of Tamil Nadu? तो तमिलनाडु के अंदर जब से जयललिता जी की वहाँ पे जाने के बाद में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज हो रहे हैं। ओके, तो अब उनके नेक्स्ट सीएम वहाँ पे कौन बनाया जाएगा? कुछ टाइम के लिए पन्नीरसेल्वम को बनाया गया, अब वहाँ पे शशिकला जी को भी अपॉइंट कर रहे हैं जैसे कि एज ए नेक्स्ट सीएम। तो ए आई ए डी एम के चीफ सेक्रेटरी जो थी, पहले जनरल सेक्रेटरी थी, माफ़ कीजिएगा, V K Sasikala was elected as a legislative party leader by the M L A during a party meeting, paving way to her to become the next Tamil Nadu chief minister. Okay, और जो पहले जो सी एम थे पन्नीरसेल्वम, उन्होंने ही उनका नाम प्रपोज किया है मीटिंग के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है ए, शशिकला, वी के शशिकला, जो कि पहले जनरल सेक्रेटरी थी। Who has been elected as a chairman of Tata Steel Board? तो टाटा स्टील बोर्ड के चेयरमैन कौन सेलेक्ट करे गए हैं? देखते हैं news.
N Chandrasekaran, chairman designate of Tata Sons and currently the CEO and the MD of Tata Consultancy Services TCS, was elected as a chairman of the Tata Steel Board. तो टाटा स्टील बोर्ड के भी को जो जो चेयरमैन है वो कौन सेलेक्ट किए हैं, जो एमडी है किसके, टीसीएस के, जिनका नाम है एन चंद्रशेखरन। तो आपका जो आंसर है वो है बी। अब देखते हैं अवार्ड से related important question. Which one of the following has turn down the Padmashri award recently. तो रिसेंटली पद्मश्री लेने से इनकार करने वाले कौन से पर्सन हैं, देखते हैं news. Noted sitar and surbahar player Ustad Imrat Khan has turned down the Padma Shri Award as he believes it come too late and is not parallel to his worldwide reputation and contribution. Okay, तो जो उस्ताद इमरान खान है इन्होंने लेने से मना कर दिया और उन्होंने कहा कि जो मुझे अवार्ड काफ़ी पहले मिल जाना चाहिए था वो काफ़ी लेट दिया गया है और जो मेरे वर्ल्ड वाइड रेपुटेशन है, कंट्रीब्यूशन है, उसके अकॉर्डिंगली मुझे नहीं दिया गया। मेरे कई सारे जूनियर्स हैं उनको भी पद्म भूषण मिल चुका है और, और आप मुझे अब पद्मश्री दे रहे हो, तो इसलिए उन्होंने लेने से इसको इनकार कर दिया है। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है B. Which one of the following airlines has won 3 awards at the Asia One Award in Singapore? Okay, तो कौन सी ऐसी एयरलाइन है जिसने एशिया वन अवार्ड जीते हैं सिंगापुर के अंदर, 3 अवार्ड जीते हैं उसके अंदर। तो देखते हैं news. SpiceJet bags 3 Asian awards, जिसके अंदर besides winning the Asia greatest brand 2016 award, the Gurugram based airline chairman and the MD Ajay Singh and the chief financial officer CFO Kiran okay were also honored with the title of the Global Asian of the Year and the Asia Greatest CFO 2016 awards. Okay, तो Global Asian of the Year का भी अवार्ड मिला है, Greatest CFO का अवार्ड भी मिला है और साथ में एशिया ग्रेटेस्ट ब्रांड 2016 का भी अवार्ड मिला है। किसको? स्पाइस जेट को। तो आपका आंसर है ए। अब देखते हैं sports related important questions. Cricketer Andre Russell was banned for 1 year. तो आंद्रे रसल है जिनको बैन कर दिया गया है एक साल के लिए because of the doping okay charges, और ये 2015 में करा गया है। He was revealed to be have committed the violation 11 month ago after registering 3 filling failures in 2015। Lakshya Sen is related to which sports? तो लक्ष्य सेन है जो कि कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। लक्ष्य सेन इस वक्त दुनिया के ओके जो जूनियर ग्रुप है उसके अंदर वर्ल्ड नंबर 1 प्लेयर है बैडमिंटन के, following in the footsteps of Cyril Verma and Aditya Joshi. और ये उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और अभी ये ट्रेनिंग ले रहे हैं कहाँ पे, प्रकाश पादुकोण एकेडमी में बेंगलोर के अंदर। तो जो आपका आंसर है वो है बैडमिंटन, डी आपका आंसर है। Which one of the following has won national snooker championship title? तो national snooker championship title किन्होंने जीता है ये? तो ये जीता है पंकज आडवाणी ने, pocket the national snooker championship title. Okay, तो आपका जो आंसर है वो है डी।
Which city will host women Asia Cup basketball 2017? Okay, तो इंडिया के अंदर दो बड़े इवेंट होने वाले हैं फीबा की तरफ से। तो पहला तो है वुमेन एशिया कप बास्केटबॉल का और दूसरा under 16 women Asia championship. Okay, तो एक तो, एक तो है आपका under 16 women championship Asia championship और एक है सीनियर लेवल पे वुमेन एशिया कप। ओके, तो ये दो टूर्नामेंट्स है जो कि हो रहे हैं और ये दोनों कहाँ पे हो रहे हैं? बैंगलोर के अंदर हो रहे हैं। एक तो हो रहा है बैंगलोर में, जो वुमेन एशिया कप है वो तो हो रहा है बैंगलोर में, और अंडर 16 वुमेन एशियन चैंपियनशिप है वो हो रही है हैदराबाद के अंदर। ओके, तो आपसे जो पूछा गया है वो पूछा गया है वुमेन एशिया कप बास्केटबॉल 2017, तो ये कहाँ पे हो रहा है? ये बेंगलुरु के अंदर हो रहा है। तो आपका आंसर है डी। अगर अंडर 16 पूछा जाता तो ये कहाँ होता आंसर आपका? हैदराबाद होता। First ever para training centre in India is inaugurated in which city? तो देश का पहला पैरा ट्रेनिंग सेंटर कहाँ पे ओपन किया गया? तो देखते हैं news. Sports minister lays the foundation stone for the first ever para training centre. Okay, और ये कहाँ किया करा गया है? ये गुजरात में करा गया है, गांधीनगर के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है गांधीनगर, बी आपका आंसर है। देखते हैं अगला question, which cricketer has been featured on the cover of the Wisden 2017 edition? तो ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ थी फ्रेंड्स अभी कुछ टाइम पहले क्रिकेट के अंदर से कि जो विजडन 2017 का एडिशन है उसके अंदर उसके कवर पेज पे एक इंडियन क्रिकेटर है जिनकी फोटो आई थी। तो ये कौन से क्रिकेटर है? तो आपका आंसर है इसका विराट कोहली। और ये दूसरे ऐसे क्रिकेटर है इंडियन आफ्टर सचिन तेंदुलकर जो कि विजडन की के फ्रंट पेज पे एडिशन पे आए हैं। ओके, इससे पहले 2014 में सचिन तेंदुलकर है जो कि जो कि कवर पे आए थे विजडन के। अब देखते हैं डेथ से related important questions. E Ahmed passed away. IUML national president and the former minister of the state for external affairs E Ahmed passed away at the Ram Manohar Lohia hospital in New Delhi. Okay, और ये काफ़ी बार लोकसभा के इलेक्शन जीत चुके हैं। R Raghavan passed away recently, who he was? तो आर राघवन की रिसेंटली डेथ हुई है, ये कौन थे? ये क्रिकेटर थे और ये तमिलनाडु से लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन थे जिन्होंने की डेथ हुई रिसेंटली। ओके, और ये 15 मैच खेले हैं इन्होंने जिनमें इनमें नियर बाय 400 रन इन्होंने बनाए हैं। तो जो आपका आंसर है वो है क्रिकेटर, बी आपका आंसर है। Joginder Singh passed away recently, he was a former chief of. तो जोगिंदर सिंह की रिसेंटली डेथ हुई है, ये फॉर्मर चीफ कौन से डिपार्टमेंट के थे? तो ये थे सीबीआई के, former CBI director Joginder Singh passes away. Okay, तो आपका जो आंसर है वो है CBI, Central Bureau of Investigation. Renowned novelist Bano Qudsia passed away recently, he was from which country? तो रेनोवेड एक नोवेलिस्ट थी, ओके, जो कि जिन्होंने काफ़ी शॉर्ट राइटिंग भी करी है, टीवी में प्ले राइट भी करे हैं, उनकी रिसेंटली डेथ हुई है बानो की। तो ये कौन से देश की थी? तो ये थी पाकिस्तान की। ओके, तो आपका जो आंसर है वो है पाकिस्तान, बी आपका आंसर है। सो फ्रेंड्स, अब देखते हैं बुक से, बुक से related important questions. Who is the author of the book titled Midnight Children? तो मिडनाइट चिल्ड्रन जो है कि बहुत ही फेमस बुक है, इसके ऑथर कौन है? तो देखते हैं news. Salman Rushdie new book the Golden House to release in September. तो सलमान रुश्दी की आपको जो दो बुक है जो कि याद रखनी है, पहली तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि सितंबर में रिलीज होगी, The golden house, okay, और दूसरी मिडनाइट चिल्ड्रन जिसको बुकर प्राइज मिला है 2008 के अंदर और 2008 के अंदर, और ये किसके द्वारा लिखी गई है? सलमान रुश्दी के द्वारा लिखी गई है। तो आपका आंसर है ए। सो फ्रेंड्स, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो कि आपके फरवरी फ़र्स्ट वीक में से थे। तो उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। And friends, if you are not subscribe our channel till now then click on this logo to subscribe our YouTube channel for daily videos and for daily newspaper editorials, vocabs and quiz. Download Vocab 24 app now. And if you enjoy this video then don't forget to like and share this video with your friends and give your feedback while commenting on this video. So friends, thank you and all the best for upcoming exam. Hope you like this video.